आज की वीडियो में बात करेंगे कि आप Zerodha एप्लीकेशन पर डीमैट अकाउंट ओपन किस तरह से कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पर आना है और आपको Zerodha डॉट कॉम पर आपको ओपन करना है और यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा साइन अप का, यानी कि आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड करना होता है। आपको ध्यान रखना है कि जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पर यूज करेंगे वो आपके अकाउंट नंबर से लिंक होना चाहिए, आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, जिससे कि आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाए। इसके बाद मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप देखेंगे कि आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, जो कि ओटीपी आपको इस कॉलम के अंदर डालना होगा। अगर ओटीपी आपके पास नहीं आता है तो आप रिसेंट ओटीपी क्लिक करके ओटीपी को दोबारा से अपने मोबाइल नंबर पर ले सकते हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आप देखेंगे आपके सामने ऑप्शन आएगा ईमेल आईडी का। यहाँ पर आप ईमेल आईडी दो तरीके से फिल कर सकते हैं। सबसे पहले तो जो आपके मोबाइल में ईमेल आईडी चल रही है आप उन्हीं में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको सेकंड पर आप अपना नाम डालेंगे और एक ईमेल आईडी यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद आप इसे ओटीपी से वेरीफाई कर सकते हैं। सबसे आसान होगा कि आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने जो भी ईमेल आईडी वहां पर सिलेक्ट की है वहां पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो कि ओटीपी इस कॉलम के अंदर फिल करना होगा और कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास स्टेप नंबर वन आ चुका है। यहाँ पर आपको टोटल सात स्टेप फॉलो करने होंगे। पहले स्टेप पर आपको अपना पैन कार्ड देना होता है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको पैन कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा। आपको अपने पैन कार्ड के नंबर इस कॉलम के अंदर फिल करने होंगे। आपके पैन कार्ड पर जो डेट ऑफ बर्थ मेंशन है वो यहाँ पर आपको फिल करनी है। आप यहाँ पर कैलेंडर का यूज भी कर सकते हैं। ये डिटेल भरने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों सेकंड नंबर पर आपके पास एक कॉलम आएगा जहां पर आपको अपनी दो सौ रुपये की एक फ़ीस पे करनी होती है। अब यहाँ पर फीस पे करने से पहले आपको जानना होगा कि आप यहाँ पर कौन-कौन से सेगमेंट ऑन करना चाहते हैं। आप चाहें तो सभी पर क्लिक करके इन्हें सभी को ऑन कर सकते हैं, क्योंकि आगे जाकर आप इनमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। सभी के लिए आपको दो सौ रुपये की फ़ीस कर, पे करनी होगी, जो कि अकाउंट ओपनिंग चार्जेस होता है। और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा पे यूजिंग का, कि आप इसकी पेमेंट किस तरह से करना चाहते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन आएगा यूपीआई आईडी का। आप यहाँ पर इसे यूपीआई से भी कर सकते हैं, या फिर आप कार्ड, नेट बैंकिंग या फ़ोन पे वॉलेट से भी इसकी पेमेंट कर सकते हैं।
हम यहाँ पर इसकी पेमेंट है जो यूपीआई से करेंगे, तो अपनी यूपीआई आईडी आपको इस कॉलम के अंदर फिल करनी होगी और आपको एक कंसल्ट मिलेगा, आपको इस पर टिक करना होगा। इसके बाद पे एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप देखेंगे जो भी आपने यहाँ पर यूपीआई आईडी यूज़ की है वहाँ पर एक पॉपअप सेंड किया जाता है जो कि इस तरह से आएगा। आपको ये डिक्लाइन नहीं करना है। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पे का, आपको पे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ प्रोसेसिंग चलेगी। तो अब आपके सामने आएगी आधार केवाईसी का एक ऑप्शन जो कि आप डिजी लॉकर से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पैन कार्ड की कुछ डिटेल शो की जाती है। इसके बाद आपको कंटिन्यू टू डिजी लॉकर पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने आधार कार्ड का एक कॉलम आएगा। यहाँ पर आपको आधार नंबर और इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा कैप्चा का। ये कैप्चा आपको सेम टू सेम इस कॉलम के अंदर फिल करना होगा और आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी आधार नंबर में आपका फिल मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है। आपका मोबाइल नंबर के लास्ट के अंक यहाँ पर आपको शो करते हैं। इसके बाद ओटीपी हमारे पास आने के बाद इस कॉलम के अंदर फिल करेंगे और दोबारा से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कि आपके पास एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का एक अपना सिक्योरिटी पिन होता है डिजी लॉकर का, आपको वो यहाँ पर डालना होता है। अगर आपको सिक्योरिटी पिन नहीं पता है तो आप फॉरगॉट सिक्योरिटी पिन पर क्लिक करके अपना पिन यहाँ पर लगा सकते हैं और दोबारा से आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जो भी आपने डिजी लॉकर यहाँ पर यूज़ किया है वहाँ पर आपका जो कंप्लीट प्रोसेस हो चुका है। नीचे की ओर आपको इसे नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा योर प्रोफाइल का। तो अपनी प्रोफाइल में आपको सबसे पहले आपका मैरिटल स्टेटस पूछा जाएगा कि आप सिंगल हैं या मैरिड हैं, अपने हिसाब से आप चॉइस कर सकते हैं। सेकंड नंबर पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके पेरेंट्स की डिटेल पूछी जाती है कि आपके पिता का नाम क्या है, आपके पिता का जो लास्ट नेम क्या है, आपकी मदर का फर्स्ट नेम और आपकी मदर का जो लास्ट नेम क्या है वो आपको यहाँ पर शो करना होगा। इसके बाद आपके बैकग्राउंड के बारे में पूछा जाता है कि आप एनुअली यानी कि हर साल कितना कमा लेते हैं, आपको यहाँ पर चॉइस करना होगा। इसके बाद एक ऑप्शन आएगा सेटलमेंट का, तो आप कब अपना सेटलमेंट कराना चाहते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा क्वार्टरली यहाँ पर सेटलमेंट हो जाए। इसके बाद ट्रेडिंग एक्सपीरियंस पूछा जाता है कि आपको ट्रेडिंग के बारे में कैसा एक्सपीरियंस है, तो हम यहाँ पर अभी न्यू दिखाएंगे। इसके बाद ऑक्यूपेशन की बात करें तो हमने यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर दिखाया है, आप अपने हिसाब से चॉइस कर सकते हैं। नीचे की ओर आपसे पूछा जाता है क्या आप किसी राजनीति से जुड़े हुए हैं, यानी कि अगर आप पॉलिटिकली किसी से जुड़े हुए हैं, राजनीति से जुड़े हुए हैं तो आपको यस या नो का आंसर देना है। हम यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। स्टेप नंबर फोर पर हमें देखने को मिलेगा लिंक बैंक अकाउंट का ऑप्शन। यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स देनी होती हैं। सबसे पहले आपका अपना आईएफएससी कोड क्या है बैंक का, वो यहाँ पर डालेंगे।
आपको ब्रांच एमआईसी कोड डालना होता है, जो कि आप अपने बैंक मैनेजर से पूछ सकते हैं। इसके बाद आपको बैंक अकाउंट नंबर और कंफर्म आपको दोबारा से करना होगा। डिटेल भरने के बाद आपको अपनी डिटेल कुछ नीचे की ओर शो करेंगे। आप यहाँ पर देख पाएंगे आपकी कुछ डिटेल यहाँ पर आ जाती हैं। आपको कुछ कंसल्ट यहाँ पर दिखेंगी, आपको सभी पर एग्री क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों अब आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन आएगा वेब कैम वेरिफिकेशन का। दोस्तों ये वेब कैम वेरिफिकेशन किस तरह से किया जाएगा, सबसे पहले आपको एक पेज लेना है और जो यहाँ पर आपको ये नंबर दिखाए जाते हैं वो इस पर लिखना है कुछ इस तरह से जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, और अपने फ्रंट कैमरे पर अपनी वेरिफिकेशन करानी होती है। जो भी आपने लिखा है वो पेज अपने हाथ में लेना है और इस तरह से आपको अपने कैमरे के सामने दिखाना होता है बाई फेस, ठीक है। इसके बाद ऑप्शन मिलेगा कैप्चर का, आपको नीचे कैप्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने आता है स्टेप नंबर सिक्स। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड डॉक्यूमेंट का। अब ये आप अपना अपलोड डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। वैसे तो ये ऑप्शनल है, आप इसे यूज करें या ना करें कोई ज़रूरत नहीं है। पर अगर आप यहाँ पर एफ एंड ओ करना चाहते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इनकम प्रूफ चॉइस कर सकते हैं और अपना अपलोड कर सकते हैं, अपना सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं जो कि मैंडेटरी है। आपको एक ब्लैंक पेज लेना है और अपना साइन वहाँ पर करना है। इसके बाद उसकी एक फ़ोटो क्लिक करनी है और यहाँ पर अपलोड कर देना है। अब आप देखेंगे जैसे कि हमने आपको बताया है, हम एफ एंड ओ अपना यूज करना चाहते हैं, तो हमने यहाँ पर अपनी लेटेस्ट सैलरी स्लिप है जो यहाँ पर लगा दी है, वो भी स्टाम्प और सिग्नेचर के साथ। इसके बाद हमने इसे अपलोड कर दिया है और हमने अपना सिग्नेचर भी अपलोड यहाँ पर कर दिया है। इसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने स्टेप नंबर सेवन आता है, जहाँ पर आप इसे चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, पर आप बाद में भी अपना नॉमिनी जोड़ सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने आएगा ऐड नॉमिनी का ऑप्शन, आप चाहें तो इसे स्किप करें या फिर आप अपना नॉमिनी भी जोड़ सकते हैं। यहाँ पर अपनी सारी डिटेल भरने के बाद आपके सामने Zerodha एप्लीकेशन की कुछ टर्म्स एंड कंडीशन शो की जाती हैं। आपको ये तीनों पर इस तरह से टिक करना है और साइन नाउ पर आपको दोबारा से क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने एन एस डी एल का कुछ पेज आता है, आपको ये रिफ्रेश या बैक नहीं करना होगा। इसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन इस तरह से खुलकर आता है। सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। आप देखेंगे यहाँ पर आधार कार्ड नंबर आपसे मांगा जाएगा, आपको आधार नंबर यहाँ पर फिल करना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद जो भी ओटीपी आपके नंबर पर सेंड किया जाता है वो ओटीपी आपको इस कॉलम के अंदर फिल करना होगा और वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपकी जो प्रोफाइल है वो वेरीफाइड हो चुकी है। आपके सामने कुछ ग्रीन इस तरह से दिखाई देगा।
और नीचे की ओर आपके सामने कुछ कंडीशन का पेज आता है, आप चाहें तो इन्हें भी पढ़ सकते हैं। अब आपको साइन नाउ पर क्लिक करना होगा। साइन नाउ पर क्लिक करने के बाद दोबारा से आपको सेम कंडीशन आएगी, आपको एग्री पर क्लिक करना है, आधार नंबर आपको फिल करना है, सेंड ओटीपी पर दोबारा से क्लिक करना है। इसके बाद आधार नंबर से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा जो कि इस कॉलम के अंदर फिल करना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आप देखेंगे कि आपके जो साइन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुके हैं, आपको इस पेज को क्लोज नहीं करना है। इसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाता है कॉन्ग्रेचुलेशन का, यानी कि आपका जो डीमैट अकाउंट है Zerodha के अंदर वो ओपन हो चुका है। आपके जो आईडी पासवर्ड है वो बहत्तर घंटे के अंदर आपके पास सेंड कर दिए जाते हैं और अपने आईडी पासवर्ड लगाकर आप यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं Zerodha एप्लीकेशन के अंदर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.